अस्सलाम वालेकुम। Food farmaish में आज हम बनाएंगे दो सिंपल सी रेसिपी इफ्तार के लिए, suekebhajiye और Ragda. Soya k bhajiye बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप दाल ली है। ये चने की दाल है, इसे मैंने कुछ घंटों के लिए भिगो लिया था और फिर उसका पेस्ट बना लिया। अब उसमें मैंने एक छोटा बंच जो सोए का था उसे मैंने बारीक कट करके डाल दिया। फिर उसमें एक रफली चॉप करके एक बड़ा साइज़ का प्याज डाल दिया। लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, हल्दी पाउडर आधा टीस्पून और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है और ये हमारा जो भजिए का बैटर है वो बनकर तैयार है। इसे जस्ट हमें अब फ्राई करना है। ये भजिए बहुत ही tasty और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। ये देखिए हमारा बैटर बन चुका है। अब इसे फ्राई करने के लिए एक पैन में या एक बर्तन में आप तेल लीजिए और उसे मीडियम से हाई फ्लेम की तरफ गर्म कीजिए और उसमें ये भजिए को इस तरीके से फ्लैट करके डाल दीजिए। आप गोल गोल भजिए भी बना सकते हैं, लेकिन उससे होगा ये कि वो ज़्यादा क्रिस्प नहीं होंगे। अगर आप ऐसे फ्लैट करके डालते हैं ना तो ये बहुत अच्छे क्रिस्प हो जाते हैं और बहुत अच्छा सा इसका टेस्ट लगता है। ये मीडियम से हाई फ्लेम की तरफ हमें इसे पकाना है और जैसे ही ये पक जाते हैं इसे आप निकाल लीजिए और किसी भी चटनी या सॉस के साथ आप इसे सर्व कीजिए। बहुत ही tasty भजिए बनते हैं ये। ये भजिए मेरे अम्मी और आंटी बनाया करते थे और बचपन में मुझे ये भजिए बहुत पसंद आया करते थे, तो सोचा कि आज अपने अम्मी और आंटी की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये भजिए कैसे लगे। और इसे सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द अज़ जल्द पहुंच सके। ये देखिए यहाँ पर हमारे जो भजिए हैं वो गोल्डन हो चुके हैं। अब हमें इन्हें निकाल लेना है और आप इन्हें चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी भी डिप के साथ सर्व कीजिए। गर्मा गर्म क्रिस्पी से suekebhajiye बनकर तैयार है। प्याज के भजिए तो हम खाते हैं और कॉमनली कई भजिए हम खाते हैं। थोड़ा सा हट कर बनाइए और अपने घर वालों को भी खिलाइए। हर किसी को ये भजिए ज़रूर पसंद आएंगे इंशाल्लाह। तो चलते हैं अगली रेसिपी की तरफ।
सिंपल और आसान तरीके से Ragda बनाने के लिए 150 ग्राम यहाँ पर मैंने ली है मटर, जिसे मैंने कुछ घंटों के लिए भिगो दिया था। उसमें एक मीडियम साइज़ का आलू इस तरीके से बारीक कट करके मैंने डाल दिया। अब इसमें मैं डालूँगी सिर्फ दो इंग्रेडिएंट, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसमें जाएगा हल्दी का पाउडर आधा टीस्पून। ये दो चीज़ें हमें इसमें डालना है और कुकर का लिड लगाकर पाँच से छः विसल आने तक के हमें प्रेशर कुक करना है। और फिर जब प्रेशर रिलीज़ हो जाए तो आप इसको एक बोल में निकाल लीजिए। ये देखिए मटर पूरी तरीके से गल चुका है। अब जस्ट हमें इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स डालने हैं और हमारा जो Ragda है वो बनकर तैयार हो जाएगा। इसमें मैंने एक प्याज को बारीक कट करके डाल दिया, थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया उसमें बारीक कटा हुआ। फिर इसमें मैंने डाला है green chutney एक टेबलस्पून, Imli ki chutney एक टेबलस्पून।
अच्छा green chutney और Imli ki chutney की रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी मौजूद है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। फिर इसमें मैंने डाला है काला नमक आधा टीस्पून, भुना कुटा ज़ीरा एक टीस्पून और फिर उसमें मैं डालूँगी चिली फ्लेक्स। ये जो चिली फ्लेक्स है ये मेरे होममेड चिली फ्लेक्स है, मैं इन्हें हमेशा पहले से तैयार रखती हूँ। तो यहाँ पर मैं डाल दूँगी ये चिली फ्लेक्स एक टेबल स्पून, सॉरी एक टीस्पून। आप जितना तीखा खाते हैं ना उसके अकॉर्डिंग आप ये चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है और बस हमारा Ragda जो है वो बनकर तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे किसी सेम के साथ या पपड़ी के साथ गार्निश कीजिए और सर्व कीजिए। बहुत ही tasty लगता है ये Ragda खाने में। इसे बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।